Chanakya IAS academy current affairs में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है kaveri jal Vivad. हाल ही में तमिलनाडु के साथ Kaveri nadi के जल बंटवारे के विरोध में कर्नाटक बंद है। तमिलनाडु और कर्नाटक में Kaveri nadi के जल बंटवारे को लेकर विवाद दशकों से जारी है। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कर्नाटक को जून से मई के बीच तमिलनाडु के लिए 177 TMC पानी छोड़ने का आदेश दिया था। आइए देखें विरोध का कारण। 13 सितंबर को कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने एक आदेश जारी किया था जिसमें कहा गया था कि कर्नाटक अगले 15 दिन तक तमिलनाडु को Kaveri nadi से 5000 क्यूसेक पानी दे। कर्नाटक के किसान संगठन, कन्नड़ संस्थाएं और विपक्षी पार्टियां इसी फैसले का विरोध कर रही हैं। कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच Kaveri nadi से जुड़ा यह विवाद 140 साल पुराना है। बेंगलुरु अर्बन, मांड्या, मैसूर, चामराजनगर, रामानगर और हसन में धारा 144 लागू की गई है, यानी 4 से ज़्यादा लोग एक साथ एक जगह पर इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। इन जिलों में सभी शैक्षणिक संस्थाएं बंद हैं। आइए देखें कावेरी बेसिन के बारे में। कावेरी एक अंतरराज्यीय बेसिन है जिसका उद्गम कर्नाटक है और यह बंगाल की खाड़ी में गिरने से पूर्व तमिलनाडु और पांडिचेरी से होकर गुजरता है। कावेरी बेसिन का कुल जल संभरण 81,155 वर्ग किलोमीटर है, जिनमें से कर्नाटक में नदी का जल संभरण क्षेत्र लगभग 34,273 वर्ग किलोमीटर है। केरल में कुल जल संभरण क्षेत्र 2,866 वर्ग किलोमीटर है तथा तमिलनाडु और पांडिचेरी में शेष 44,016 वर्ग किलोमीटर जल संभरण क्षेत्र है। Kaveri nadi की सहायक नदियों की भूमिका भी अहम होती है। कर्नाटक में हरंगी और हेमावती बांध हरंगी और हेमावती नदियों पर बने हैं। हरंगी और हेमावती कावेरी की ही सहायक नदियां हैं। राज्य में मुख्य Kaveri nadi में इन दो बांधों के निम्न धारा में कृष्णा राजा सागर बांध बनाया गया है। कर्नाटक के कबिनी जलाशय का निर्माण Kaveri nadi की एक सहायक नदी कबिनी नदी पर किया गया है, जो कृष्णा सागर जलाशय में जुड़ती है। अब जब कावेरी तमिलनाडु की ओर आती है तो यहाँ नदी की मुख्य धारा में मेटूर बांध बनाया गया है। कावेरी के साथ कबिनी और मेटूर बांध के संगम के बीच केंद्रीय जल आयोग ने मुख्य Kaveri nadi पर दो GND स्थलों यानी कोलेगर और बिलीगुंडलू की स्थापना की है। बिलीगुंडलू GND स्थल मेटूर बांध के तहत लगभग 60 किलोमीटर हैं, जहां Kaveri nadi कर्नाटक और तमिलनाडु के साथ सीमा बनाती है।
अब जानते हैं कि विवाद क्या है। तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच kaveri jal Vivad लंबे समय से जारी है। साल 1892 और 1924 में मद्रास प्रेसिडेंसी और मैसूर साम्राज्य के बीच हुए दो समझौतों के तहत दोनों राज्यों में Kaveri nadi के पानी के बंटवारे पर सहमति बनी थी। पानी के बंटवारे पर असहमति को दूर करने के लिए साल 1990 में भारत सरकार ने 2 जून 1990 को कावेरी जल विवाद अधिकरण की स्थापना की। CWDT ने कर्नाटक को राज्य में अपने जलाशय से पानी छोड़ने का निर्देश देते हुए 25 जून 1991 को एक अंतरिम आदेश पारित किया था। उस आदेश में कहा गया था कि एक जल वर्ष में मासिक रूप से या साप्ताहिक आकलन के रूप में तमिलनाडु के मेटूर जलाशय को 205 मिलियन क्यूबिक फीट पानी सुनिश्चित हो सके। जल शक्ति मंत्रालय के जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग के मुताबिक किसी विशेष महीने के संदर्भ में 4 बराबर किस्तों में 4 सप्ताहों में पानी छोड़ा जाना होता है। यदि किसी सप्ताह में पानी की अपेक्षित मात्रा को जारी करना संभव नहीं हो तो उस कमी को पूरा करने के लिए बाद के सप्ताह में छोड़ा जाएगा। वहीं विनियमित तरीके से तमिलनाडु द्वारा पौंडीचेरी के कराईकल क्षेत्र के लिए 6 TMC जल दिया जाएगा। CWDT बनने के बाद भी तमिलनाडु और कर्नाटक में कई मुद्दों को लेकर विवाद जारी रहा और अंततः मामला उच्चतम न्यायालय तक पहुंच गया। साल 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कर्नाटक को जून से मई के बीच तमिलनाडु के लिए 177 TMC पानी छोड़ने का आदेश दिया था। कोर्ट ने अंतिम अदालती आदेशों के ढांचे के भीतर राज्यों के बीच विवादों का निपटारा करने के लिए कावेरी जल प्रबंधन प्राधिकरण और कावेरी जल नियामक समिति के गठन का भी आदेश दिया था। इसी के साथ आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है। कल हम एक नए टॉपिक के साथ फिर से मिलेंगे। तब तक आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.